नमस्कार और डीजेआई पॉकेट 3 की इस ईमानदार समीक्षा में आपका स्वागत है। मैंने इसे अपने पैसे से खरीदा है, यह मेरे अपने विचार हैं। अब आप इस समीक्षा में बहुत सारे फ़ुटेज देखने जा रहे हैं और यह फ़ुटेज होने जा रहा है जो सिर्फ रिकॉर्ड की गई ऑटो सेटिंग्स है, क्योंकि फिलहाल पॉकेट 3 के लिए कोई एनडी फ़िल्टर उपलब्ध नहीं है। इसलिए मैं ऑटो सेटिंग्स में रिकॉर्डिंग कर रहा हूं और मैं मानक रंग प्रोफाइल का उपयोग कर रहा हूं। मैं डी-लॉग-एम या 10 बिट या ऐसा कुछ भी मानक रंग सामान्य प्रोफाइल का उपयोग नहीं कर रहा हूं। तो यह वास्तव में एक चुनौतीपूर्ण प्रकाश स्थिति है। हमारे पास रोशनी, अंधेरे और मिड है और हम सुरंग के नीचे जाते समय देख सकते हैं। डीजेआई पॉकेट 3 ऑटो एडजस्टिंग है और यह इस तरह की कठिन प्रकाश स्थितियों को संतुलित करने के लिए वास्तव में अच्छा काम कर रहा है। रंग वास्तव में अच्छे लग रहे हैं और मैं वास्तव में खुश हूँ। बस उल्लेख करने के लिए आज सभी फ़ुटेज 24p में रिकॉर्ड किए गए हैं और फिर से मैं इसे ऑटो सेटिंग्स पर जोर देने जा रहा हूँ। तो यहाँ मैं बस थोड़ा सा कंट्रास्ट देने के लिए अपने आईफोन 13 के साथ थोड़ा सा रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इसलिए मैं पुल के नीचे जा रहा हूँ और हम देखने जा रहे हैं कि पॉकेट 3 कितना अच्छा करता है और मुझे लगता है कि यह वास्तव में अच्छा रंग वास्तव में अच्छे लग रहे हैं, फ़ुटेज स्थिर है और कम रोशनी में भी यह बहुत अच्छा दिखता है।
करता है।
अब जो चीज़ मुझे वास्तव में पसंद है वह स्पिन फीचर है। तो यहाँ मैं इस पथ पर 180 डिग्री स्पिन कर रहा हूँ और यह वास्तव में फ़ुटेज को बदल देता है। यहाँ मैं उत्पाद शोकेस का उपयोग कर रहा हूँ जहाँ आप चीज़ों को पकड़ते हैं और वे फोकस में आते हैं। आपको सिंगल फोकस और निरंतर फोकस के फोकसिंग मोड भी मिले हैं। अगला भाग पॉकेट 3 के ऑडियो फीचर्स का परीक्षण करने जा रहा है। इसलिए मैं इस वॉइस ओवर को रोकने जा रहा हूं और आप मुझे पॉकेट 3 में बोलते हुए तो हम वास्तव में एक सड़क के पास हैं और यह माइक सामने और पीछे और उन सभी की ऑडियो गुणवत्ता का परीक्षण करने के लिए एक शानदार जगह होने जा रही है।
सुनने जा रहे हैं।
मैं वर्तमान में इस परिचय के लिए सबसे अच्छी ऑडियो गुणवत्ता प्राप्त करने के लिए बाहरी माइक के साथ रिकॉर्डिंग कर रहा हूं। इसलिए मैं इस समय बाहरी यूएसबी-सी माइक के साथ रिकॉर्डिंग कर रहा हूं। तो मैं सड़क के बहुत पास चल रहा हूं जैसा कि आप देख सकते हैं और मैं सिर्फ फ्रंट कैमरों का उपयोग कर रहा हूं, बस फ्रंट कैमरों का उपयोग कर रहा हूं। कोई विचार नहीं है कि यह कैसे होने जा रहा है, कोई विचार नहीं है कि आदेश कैसा है, लेकिन मैं फ्रंट कैमरे का उपयोग कर रहा हूं, इसलिए मैं डीजेआई जेब को अपने सामने पकड़े हुए सड़क पर हूं और मैं सामने और पीछे माइक्रोफोन, फ्रंट और बैक माइक्रोफोन का उपयोग कर रहा हूं। पता नहीं ऑडियो कैसा लग रहा है। उम्मीद है कि यह अच्छा है। उम्मीद है कि ट्रैफिक की आवाज़ रिकॉर्डिंग में नहीं है। तो फिर सड़क के बहुत करीब बहुत सारे ट्रैफिक जा रहे हैं, लेकिन मैं अब सभी माइक्रोफोन का उपयोग कर रहा हूं, इसलिए इसे सभी माइक्रोफोन पर सेट किया गया है और मुझे नहीं पता कि यह कैसे होने जा रहा है, अगर यह विशेष रूप से अच्छी तरह से चालू होने जा रहा है, लेकिन हम संपादन में पता लगाएंगे। अब मैं सिर्फ आपको दिखाना चाहता था कि फिल्मांकन शुरू करना और शुरू करना कितना आसान है। और आप स्क्रीन को फ्लिप करते हैं और आपकी जेब 3 आपको खोलती है और रिकॉर्डिंग शुरू करती है। आप स्क्रीन को बंद करते हैं और यह इसे बंद कर देता है और यह इसे एक ऐसी स्थिति में लॉक कर देता है जहां आप इसे आसानी से प्रदान किए गए मामले में दूर रख सकते हैं और यह बस जगह में स्नैप करता है। तो यहाँ मैंने कुछ कम रोशनी वाले फ़ुटेज लिए हैं और मैं आपको यह तय करने जा रहा हूं कि आपको लगता है कि कम रोशनी फ़ुटेज कितना अच्छा है तुलना के लिए।
मैं जेब तीन का उपयोग करके अब तक अपने आईफोन 13 मीटर को एक ही कम रोशनी फुटेज दिखा रहा हूँ।
मुझे यह वास्तव में अच्छा लगा। मुझे रिकॉर्डिंग शुरू करने के लिए वास्तव में जल्दी लगा।
मैंने गिम्बल के कारण रिकॉर्डिंग को बहुत स्थिर पाया और तस्वीर की गुणवत्ता वास्तव में अच्छी है और फोकस इंग भी वास्तव में अच्छी है।
यह उत्पाद प्रदर्शन में नहीं होना चाहिए, आप बस चीज़ों को कैमरे के पास रख सकते हैं और निरंतर ध्यान केंद्रित करने में यह वास्तव में अच्छी तरह से ध्यान केंद्रित करेगा। आपको मैदान की वास्तव में अच्छी उथली गहराई मिलती है और चीज़ें जो वास्तव में अच्छी लगती हैं। यह स्मार्टफोन फिल्मांकन जैसी किसी चीज़ से एक वास्तविक कदम है। यह वास्तव में एक कैमरा है जो सोनी जेड वी एक की तरह कुछ के क्षेत्र में है। हालाँकि आपको बहुत स्थिर फुटेज मिलता है और इसके साथ आपको मिलने वाला ऑडियो भी बहुत अच्छा है और आप इसे बाहरी यूएसबी माइक्रोफोन के साथ उपयोग कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर यह एक उत्कृष्ट कैमरा है।